नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका VIDYANJALI IAS में। ये है पार्ट नंबर थ्री। इससे पहले दो क्लासेस हम कंडक्ट कर चुके हैं और आप बताइए पहली क्लासेस में आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में। ये वीडियो दोस्तों मैं सेकंड टाइम रिकॉर्ड कर रहा हूँ। पहले वाले वीडियो बहुत अच्छा रिकॉर्ड हुआ लेकिन उसमें नॉइज़ आ गया क्योंकि माइक बहुत अच्छे से कनेक्ट नहीं हुआ था। मैं बस बहुत जोश के साथ में रिकॉर्ड करता रहा, लेकिन बाद में जब पता चला कि माइक जो है कनेक्ट नहीं हुआ है, बड़ा दुख हुआ यार। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सभी को नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। आइए फटाफट से जुड़ जाइए और स्टार्ट करते हैं आज का अपना लेक्चर। आज है क्वेश्चन नंबर वन, मीन्स सीरीज में क्वेश्चन नंबर इलेवन, और आज का क्वेश्चन नंबर वन क्या है? वेयरिंग अवे। वेयरिंग अवे का मतलब है किसी चीज़ को दूस, दू, एक जगह से दूसरी जगह ले जाना। ठीक है, ठीक है। लैंडस्केप का मतलब उसकी जो परत की बात यहाँ पर हो रही है, लैंड की। ठीक है, wearing away of landscape by different agents like water, wind, ice is called. जब पानी, हवा या आइस की वजह से मिट्टी की परत एक जगह से दूसरी जगह जाती है तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? क्या हम उसको वेदरिंग बोलते हैं? नहीं दोस्तों। हम उसको क्या इरोजन बोलते हैं? यस, हम इरोजन बोलते हैं। अब आप खुश हो रहे होंगे क्योंकि आंसर तो सीधा दिख ही रहा है रेड कलर में है। ठीक है, हिंदी में उसको हम अपरदन अपरदन बोलते हैं, मृदा अपरदन जिसको बोल देते हैं ना, सॉइल इरोजन। ठीक है, ये देखो क्वेश्चन कहाँ से आता है, आया है। ये क्वेश्चन आया है जियोग्राफी का क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन कहाँ से है, किस टॉपिक से है? ये है रॉक साइकिल से। ठीक है, क्वेश्चन है कहाँ से? रॉक साइकिल से। अब रॉक साइकिल क्या है मैं आपको विद पिक्चर दिखा देता हूँ। ठीक है, ये देखिए आप, आप ये पिक्चर देखिए कि ज़मीन के अंदर जितना भी मटेरियल है वो सब हीट से पिघल जाता है, मेल्ट हो जाता है और उसका बन जाता है मैग्मा। जब मैग्मा बाहर आ जाता है तो ठंडा होने के बाद उसकी बन जाती हैं इग्नियस रॉक्स। ये मैग्मा जब बाहर आता है तो इसको हम बोलते हैं लावा, अंदर रहता है तो इसी लावा को हम बोलते हैं मैग्मा। अब ऊपर ज़मीन पर ये लावा ठंडा हो जाता है तो इसकी इग्नियस रॉक्स बन जाती हैं। फिर इसमें वेदरिंग होती है, अर्थात टूट फूट होती है। ठीक है, अब टूट फूट होने के बाद वो टूटी फूटी चीज़ें क्या होती हैं, फिर एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र होती हैं, उसको, उस प्रोसेस को बोलते हैं हम इरोजन। अब वो इरोजन वाली चीज़ें एक दूसरी जगह जाकर के इकट्ठी होती हैं, इस प्रोसेस को बोलते हैं सेडिमेंटेशन, अर्थात अब जो है अवसादीकरण। ठीक है, और वही सेडिमेंट से जो होते हैं वो नीचे और ज़मीन में चले जाते हैं, फिर उन पर हीट प्रेशर वगैरह ये सब लगता है, उससे फिर दोबारा से उनसे कुछ नए पत्थर वगैरह जो बन जाते हैं उसको बोलते हैं हम मेटामॉर्फिक रॉक्स। तो ये आपकी एक पूरी साइकिल हो गई। अब वो यहाँ से यहाँ भी हो सकता है, ठीक है, यहाँ से यहाँ भी हो सकता है, यहाँ से यहाँ भी हो सकता है, यहाँ से यहाँ भी हो सकता है। ठीक है, ये सारा का सारा एक चक्र आपस में बना हुआ है, वहाँ से पूरी की पूरी साइकिल क्या करती है, ये रन करती है। अब वापस चलते हैं अपने उसी जगह पर।
इसको इरेज कर देते हैं। देखो सबसे पहले मान लीजिए ये कोई एक पत्थर है, ये क्या होगा, टेम्परेचर की वजह से जो जानवर हैं, एनिमल्स हैं, उनके पैरों से, कीटाणुओं से, जो है जो बैक्टीरिया वगैरह होते हैं, ठीक है, जो पेड़ों की रूट्स होती हैं, जड़ें होती हैं, उनसे, उन सब की वजह से क्या होता है, उन रॉक्स में थोड़ा टूट फूट होती है, ठीक है, उसको बोलते हैं अपक्षय। मतलब उसमें क्या हो रहा है, एक्चुअल में डीकम्पोजिशन हो रहा है, चीज़ें आपस में एक दूसरे से अलग हो रही हैं, टूट रही हैं, ठीक है। जब वो टूट गई तो पानी से, हवा से वो क्या होंगी, बहना स्टार्ट हो जाएंगी। इस बहने वाली प्रोसेस को बोलते हैं हम इरोजन, अपरदन, ठीक है। अब अपरदन, ये वाली जो चीज़ें बह रही हैं, बहते बहते कहाँ हो रही हैं, कहीं एक जगह इकट्ठी हो रही हैं। इस पूरी प्रोसेस को हम बोलते हैं सेडिमेंटेशन, अवसादीकरण, ठीक है, या अवसादन। क्लियर हो गई बात। तो इसको बोल दिया हमने अवसादन। अब फिर से ये जो चीज़ें हैं जो इकट्ठी हुई टूट फूट करके, इन पर जो बहुत सारा फिर क्या लगा, हीट लगी, इस पर प्रेशर लगा, तो इनसे नई रॉक्स बनने की जो प्रक्रिया है, जो प्रोसेस है, उसको बोलते हैं हम मेटामॉर्फोसिस। और इस प्रोसेस से जो रॉक बनती हैं उसको बोलते हैं हम मेटामॉर्फिक रॉक्स। कैसी रॉक्स? मेटामॉर्फिक रॉक्स उनको हम बोलते हैं। क्लियर हो गई बात। तो ये पूरी एक साइकिल आपकी बन गई। अब आपको मैं यहाँ पर एक चीज़ जो है नेक्स्ट वाले इस पिक्चर के थ्रू मैं आपको कुछ समझाना चाहूँगा कि देखो जो इग्नियस रॉक्स होती हैं किससे बनती हैं, लावा से। जब इनमें टूट फूट होती है तो इनसे बन जाती है मिट्टी, ठीक है, इनसे मिट्टी बन जाती है। इसी मिट्टी को हम ब्लैक सॉइल बोलते हैं, ठीक है। और इसी ब्लैक सॉइल में कॉटन की खेती होती है और इसी को हम कपासी मृदा भी कह देते हैं, इसी को हम रेगुर सॉइल भी कह देते हैं कि सबसे ज़्यादा जो है कहाँ मिलती है इंडिया में, ये आपके गुजरात में मिलती है और आपका जो महाराष्ट्र वाला एरिया है वहाँ पर मिलती है। बहुत चिपकनी होती है ये, ठीक है, पैरों में चिपक जाती है। कई बार महाराष्ट्र में जब मेरी पोस्टिंग थी तो जंगलों में जब कई बार निकलते थे जूतों में चिपक जाती थी, बरसात के मौसम में जब वहाँ से निकल के जाते थे, बहुत चिपक जाती है ये, ठीक है। स्वतः जुती हुई मृदा भी कहते हैं इसको, सेल्फ प्लोड जो है सॉइल। तो ये आपकी एक प्रोसेस थी, यहाँ से सारा का सारा क्वेश्चन आया, ठीक है। अब एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, जो इग्नियस रॉक्स वाला रीजन होगा वहीं पर आपको मिलेंगे मेटलिक मिनरल्स, मेटलिक मिनरल्स मिलेंगे, ठीक है। ये चीज़ें यहीं यहीं पर मिलेंगी। सेडिमेंट्स वाले जो एरिया होगा वहाँ पर मेटल्स नहीं मिलेंगे आपको। क्लियर हो गई बात। चलिए तो फिर हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। Who has been appointed, CBDT, ठीक है, central board of direct taxes, इसका चेयरमैन किसको बनाया, तो ये बनाया गया था नितिन गुप्ता को, 2022 में ही बनाया गया था, इसीलिए क्वेश्चन पूछ लिया गया था। अब हम जान लेते हैं थोड़ा सा किसके बारे में, सीबीडीटी के बारे में। देखो ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। स्टैट्यूटरी बॉडी कौन सी होती है, ये वो बॉडी होती हैं जिनको किसी एक्ट के द्वारा बनाया जाता है, कानून के द्वारा। अर्थात ऐसी संस्थाओं को हम बोलते हैं विधिक संस्था। कैसी संस्था? विधिक संस्था बोलते हैं इसको। क्या हम इस, ये संस्था क्या जो ये जो है संवैधानिक संस्था है ये? आप बताइए। नहीं, ये संवैधानिक नहीं है। क्यों क्यों नहीं है? क्योंकि संविधान में कहीं इसका उल्लेख नहीं है, कहीं भी इसको मेंशन नहीं किया गया है। संवैधानिक संस्थाएं वो होती हैं जो Constitution के किसी प्रोविजन में, किसी आर्टिकल में उनका नाम हो, ऐसी संस्थाओं को हम कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज बोलते हैं। जैसे कि इलेक्शन कमीशन है, ठीक है, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल है, या पार्लियामेंट है, ठीक है, ये सब कैसी हैं? कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज हैं। इसका गठन किया गया था central board of revenue act 1963 के अंदर, उन्नीस का एक्ट था। ये डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंदर काम करती है और डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू किसके अंदर काम करता है? ये काम करता है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर। बात समझ में आ गई? मतलब मैं ऐसे कहूँ, ये हो गया आपका सीबीडीटी, सीबीडीटी, और ये हो गया आपका जो है डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू, और डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू किसके अंदर आता है? फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर। ठीक है, अब आपकी समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई। तो ये वाली चीज़ें आपकी क्लियर हो गई। और देख लेते हैं, इन्होंने निधि छिब्बर का नाम दिया है, तो निधि छिब्बर भी कुछ ही समय पहले जो है 2022 वाले ही समय, मतलब उस एग्जाम के अकॉर्डिंग बोल रहा हूँ मैं, इनको सीबीएसई का, सीबीएसई, ठीक है, central board of secondary education, इसका चेयरमैन बनाया गया था, इसलिए इनका नाम भी उन्होंने डाल दिया कंफ्यूज करने के लिए। एक चीज़ और जान लेते हैं, एनसीईआरटी का चेयरमैन कौन है? दिनेश प्रसाद सकलानी। चलो एक चीज़ बताओ मेरे को, आप में से कितने लोगों को सीबीएसई की फुल फॉर्म पता थी और कितनों को नहीं पता थी? जो नहीं पता थी वो नो बताएं कि नहीं पता थी, और जिनको पता थी वो बताएं कि यस हमको पता थी, और जिनको नहीं पता थी अब उनको याद हो गई होगी, अब वो लिखे, फुल फॉर्म लिख करके बता दो मेरे को फटाफट से कमेंट्स में। ठीक है, ऐसे कई बार चीज़ें पूछती रहती हैं, ऐसे ही आपको चीज़ें याद होती जाएंगी। ठीक है, एनसीईआरटी की फुल फॉर्म लिख के दिखाओ, चलो भाई कितने लोग लिख सकते हैं। बहुत बेसिक बेसिक से क्वेश्चन है, आपको हंसी आ रही होगी, लेकिन इन मैंने बहुत सारे स्टूडेंट से इसको पूछा है, वो नहीं बता पाते हैं। ठीक है, जिनके पूरा जीवन निकल गया जो है पढ़ते पढ़ते। चलिए आगे बढ़ते हैं। Who among the following is known as sarod सम्राट किसको कहा जाता है? हिंदी में देखो मैं बोलता जा रहा हूँ साथ के साथ, है ना। अब लिखने की तो ज़रूरत है नहीं कि ये पूरा मैं आपको लिखूँ, तो उतना तो आपको समझ में आ ही रहा होगा, क्योंकि इस पेन से यहाँ पर उतना अच्छा लिखा नहीं जाता है। ठीक है, पेन टैब से मैं पढ़ा रहा हूँ, जब मैं आईपैड से पढ़ाता हूँ तो बहुत अच्छा उस पर लिखा जाता है। तो सरोद सम्राट किसको कहा जाता है? ये कहा जाता है अमजद अली खान को। क्लियर? चलिए, तो ये तो हमारी चीज़ें हुई क्लियर। अब हम आते हैं कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स पर।
क्या कि सितार के बारे में कौन कौन पॉपुलर हैं? एक तो पंडित रविशंकर प्रसाद हैं, ठीक है, ये वो वाले नहीं हैं जो कैबिनेट मिनिस्टर हैं, वो वाले नहीं हैं। और कौन है? मुश्ताक अली खान हो गए, विलायत खान हो गए और उमाशंकर मिश्रा हो गए। ये तीन चार नाम याद कर लीजिए, बार बार पूछे जाते रहते हैं। सरोद के मामले में कौन कौन पॉपुलर हैं? अमजद अली खान हैं, अली अकबर खान हैं और राजीव तारानाथ हैं। ये सरोद के मामले में बहुत प्रसिद्ध हैं। वायलिन के मामले में कौन कौन हैं? वीजी जोग, लालगुड़ी जो है जयरमन और टी एन कृष्णन, ये और, और ये हुदी मैनुहिन, ठीक है। ये तीन चार नाम आप याद कर लीजिए, बार बार रिपीट होते रहते हैं ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक नाम और हो गया फ्लूट, ठीक है। बांसुरी के मामले में कौन कौन प्रसिद्ध हैं? तो एन रामानी हैं, हरिप्रसाद चौरसिया आप नहीं रहे लेकिन बहुत पॉपुलर थे, इलाहाबाद में इनका जन्म हुआ था। और कौन है? टी आर महालिंगम, ये भी इससे रिलेटेड हैं। अब देखो आपको मैं बता देता हूँ, ये बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता। सितार ऐसी होती है, सरोद ऐसा होता है और वायलिन वायलिन ऐसा होता है, सारंगी जैसे, जिसको हम बोल देते हैं हिंदी में, ठीक है। तो ये आप देख लीजिए। अब मुझे आप बताइए कितने लोगों को नहीं पता था एक्चुअल में कि सारा ये जो है सितार सरोद में क्या अंतर होता है, ठीक है। चलिए बताइए कमेंट्स में। नेक्स्ट अब हम आगे बढ़ते हैं question number fourteen, which of the following is not one of the methods. नहीं है, देखो गलती करके चले आते हैं एग्जाम में और एक एक क्वेश्चन क्या आधे आधे नंबर के लिए जो है यहाँ पर कंपटीशन है, तो ऐसी गलती नहीं करनी। देखना है कि नॉट लिखा है कि यस लिखा है, ओनली लिखा है, क्या है, कौन सा इनमें से मेथड नहीं है, तरीका नहीं है किस क्या करने का, नेशनल इनकम को एस्टिमेट एस्टिमेट करने का। निम्नलिखित में से कौन सा काम नहीं आता है क्या करने के, इनकम, नेशनल इनकम को मेजर करने के काम नहीं आता है। तो क्या नहीं आता है? देखो बैंकिंग मेथड, ये कोई ऐसा मेथड नहीं होता जिससे हम नेशनल इनकम को, राष्ट्रीय आय को हम मेजर कर सकें। राष्ट्रीय आय, इसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, राष्ट्रीय आय। इसको मापने के तीन तरीके होते हैं, एक्सपेंडिचर मेथड, इनकम मेथड और प्रोडक्ट मेथड। ये तीन मेथड होते हैं जिनसे हम राष्ट्रीय आय को मेजर कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम जान लेते हैं कि राष्ट्रीय आय क्या होती है। देखो राष्ट्रीय आय का मतलब होता है total value of all goods and services, ठीक है। अब वो प्रोड्यूस हुई with in a country's borders, देश की सीमाओं के अंदर हुई और एक समय में हुई। सपोज करो कि मोस्टली ये जो समय होता है वो एक साल होता है, ठीक है। तो इस इससे हम क्या करते हैं, देश की जो इकोनॉमिक परफॉर्मेंस है, ठीक है, उसका हम मेजरमेंट करते हैं। तो राष्ट्रीय आय क्या हुई, मान लीजिए देश में गेहूं पैदा हुआ, ठीक है, ब्रेड बने, छोले भटूरे बने, जो है हेयर ड्रेसर वाले ने कुछ पैसा कमाया, ठीक है, प्रियंका चोपड़ा ने डांस करके पैसा कमाया, सर्विस दी ना उसने लोगों को, खुश किया, नाच करके हंसाया, या फिर वो सब हुआ।
ठीक है, और बीपीओ वालों ने काम किया, कॉल प्रोसेसिंग जो होती है, ठीक है, ई कार्ट वालों ने डिलीवरी की, आपको सामान थोड़ी दिया उन्होंने, सर्विस दी ना, वो माल तो किसी और का था, आपने जो शूज या मोबाइल मंगवाया था। तो सर्विसेज और प्रोडक्ट्स सब कुछ मिला करके उन सब की फाइनेंशियल वैल्यू, मॉनेटरी वैल्यू जब हम ऐड कर देते हैं तो उसको बोलते हैं हम क्या, नेशनल इनकम। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। तीन मेथड हैं, प्रोडक्ट मेथड, इस प्रोडक्ट मेथड को हम वैल्यू एडेड मेथड भी कहते हैं। इसमें कैसे करते हैं कि इसमें नेशनल इनकम बराबर होती है ग्रॉस वैल्यू एडेड, सबकी वैल्यू ऐड कर ली हमने इनकी गुड्स की और सर्विसेज की, कितने टैक्स लगे वो सब जोड़ दिए और उसमें से सब्सिडीज को माइनस कर दिया। ठीक है, याद कर लेना, कई बार फॉर्मूला पूछा जा चुका है। नेक्स्ट अब हम आते हैं इनकम मेथड पर। इनकम मेथड क्या, इनकम मतलब किसी की इनकम हो रही है ना, तो जो मजदूरी कर रहे हैं, जो नौकरी कर रहे हैं, उनको क्या मिल रहा है, वेजेस मिल रहे हैं। जिसने पैसा लगाया, इन्वेस्टमेंट किया, उसको क्या मिल रहा है, इंटरेस्ट मिल रहा है। और जिसने अपनी ज़मीन को यूज कर रखा है किसी फैक्ट्री के लिए, उसको रेंट मिल रहा है। और जो बिजनेस कर रहा है उसको प्रॉफिट हो रहा है। तो इन सबको जब हम जोड़ देते हैं इनकम मेथड में, तो उससे हमारी क्या निकल करके आती है, नेशनल इनकम। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई। और क्या हो गया, एक्सपेंडिचर मेथड, कितना खर्चा हुआ, हम सबका खर्चा जोड़ लेते हैं। कंजम्पशन, पूरा कितना कंजम्पशन हुआ जो है, ठीक है, जनता जनता ने कितना कंज्यूम किया चीज़ें, और कितना इन्वेस्टमेंट हुआ देश में, गवर्नमेंट ने कितना स्पेंड किया, ठीक है, और नेट एक्सपोर्ट्स कितना हुआ, देश से बाहर कितना गया। नेट एक्सपोर्ट का मतलब जो है कि इंपोर्ट और एक्सपोर्ट, ठीक है, एक्सपोर्ट, इन दोनों को हम आपस में माइनस कर देते हैं, ठीक है, और तब उसको ऐड करते हैं। ऐसा नहीं कि एक्सपोर्ट बहुत दुनिया भर का कर लिया तो उसको हम नेशनल इनकम में जोड़ देंगे, नहीं, हमने इंपोर्ट कितना किया, ठीक है, उस सब को जोड़ करके और उसमें से फिर माइनस कर लेते हैं, फिर उसके हिसाब से वो नेट निकल करके आता है। जैसे मान लीजिए हमने जो है, एक सेकंड इसको इरेज कर देता हूँ, हमने इंपोर्ट किया, ठीक है, पाँच सौ रुपये का माल, और एक्सपोर्ट किया हमने सात सौ रुपये का माल, ठीक है, तो नेट इंपोर्ट एक्सपोर्ट कितना निकल के आया, दो सौ। तो ये दो सौ क्या हो जाएंगे, यहाँ पर ऐड हो जाएंगे एक्सपोर्ट में, ठीक है, इसकी जगह पर दो सौ आ जाएगा। ये ऐसे ऐड करते हैं। क्लियर हो गई बात। तो इसका फॉर्मूला भी आता है, इसको सी से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको आई से करते हैं, इसको जी से करते हैं, और इसको हम करते हैं एक्स और आई से, ठीक है, इससे रिप्रेजेंट करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, इसको इरेज कर देते हैं भाई। The term parliament refers to, parliament से क्या मतलब है? क्या पार्लियामेंट से मतलब राज्यसभा? नहीं भाई, राज्यसभा तो उसका एक अंग है, किसका, पार्लियामेंट का।
क्या इसका मतलब लोकसभा है? नहीं, ये भी पार्लियामेंट का अंग है। क्या उसका मतलब स्टेट लेजिस्लेचर है? नहीं, बिल्कुल नहीं, ये तो देश, ये तो पूरे पार्लियामेंट और देश की होती है, तो इसका मतलब नेशनल लेजिस्लेचर। क्लियर हो गई बात? तो नेशनल लेजिस्लेचर हम इसको बोलते हैं पार्लियामेंट को, ठीक है। चलो अब हम जान लेते हैं थोड़ी सी एक्स्ट्रा चीज़ें। देखो पार्लियामेंट बनती है तीन चीज़ों से मिलकर के, बताइए मुझे कमेंट में किस किस को पता है फटाफट। President of India, Lok Sabha plus Rajya Sabha, इन तीनों से मिलकर के बनती है देश की पार्लियामेंट। क्लियर हो गई बात? अब देखो तो लेजिस्लेचर का काम क्या होता है मुझे बताओ फटाफट। देखो गवर्नमेंट जो वर्ड होता है वो तीन चीज़ों से मिलकर के बनता है, फटाफट से बत, मैं बता दे रहा हूँ। एक तो लेजिस्लेचर होती है जो कानून बनाती है, एग्जीक्यूटिव होती है जो कानून का पालन करवाती है, और जुडिशरी होती है जो इन सब के ऊपर बैठती है न्याय करने के लिए कि भाई कौन घपला कर रहा है, कौन गड़बड़ कर रहा है, ठीक है। चलिए अब हम कुछ एक्स्ट्रा चीज़ जो बताई थी ये जान ही ली। तो पार्लियामेंट वर्ड का यूज मीन्स कि पार्लियामेंट होगी, ये कहाँ लिखा है? आर्टिकल 79 में। 79 कहता है कि there shall be a parliament, ये बताया है उसमें, ठीक है। और ये भी बताया है कि पार्लियामेंट किन किन चीज़ों से मिलकर के बनेगी, कौन से आर्टिकल में? आर्टिकल नाइन सेवेंटी नाइन में, उन्यासी बोलते हैं इसको। और आर्टिकल 52 कहता है कि there shall be a president of India, Bharat का एक राष्ट्रपति होगा, ठीक है। आर्टिकल 80 कहता है काउंसिल ऑफ स्टेट्स अर्थात राज्यसभा, और 81 कहता है आर्टिकल 81 हाउस ऑफ पीपल अर्थात लोकसभा, ठीक है। तो कैसे याद करेंगे आप? 79 कह रहा है कि भाई एक पार्लियामेंट होगी, 80 कह रहा है कि राज्यसभा होगी, और 81 कह रहा है कि लोकसभा होगी। तो ऐसे याद कर लो इसको, ये तीन आर्टिकल हैं, इनको याद कर लीजिए, ठीक है। चलिए तो देखो हमने आज पांच क्वेश्चन किए और पांच क्वेश्चन में एक एक में हमने लगभग दस दस फैक्ट आपको बताए, तो करीब पचास क्वेश्चन आपके तैयार हम करवा चुके हैं, उससे ज़्यादा ही होगा, कम नहीं होगा, ठीक है। चलिए तो आज के लेक्चर में दोस्तों इतना ही। ये है हमारी नई पार्लियामेंट की बिल्डिंग, क्या गजब लग रही है भाई, ठीक है। जब आप आए आओ, जब दिल्ली में जाओ कभी तो आप देखिए यहाँ पर घूम करके कि कितना गजब नज़ारा इसका है, ठीक है। चलिए और दोस्तों आपसे मैं एक बात और कहूँगा, पसंद आ रहा हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने साथियों के साथ में शेयर भी कर दीजिए, ठीक है। इतना सा आप करते जाइए। और बाकी आपको चीज़ों से, किन किन चीज़ों से बचना है, डिस्ट्रक्शन से बचना है, डिस्ट्रैक्शन से, बहुत डिस्ट्रैक्शन है सोसाइटी में, उससे बचो। जैसे कि मोबाइल हो गया, ठीक है, गर्लफ्रेंड हो गई, बॉयफ्रेंड हो गया, इनसे बचो, तब आपका सिलेक्शन पॉसिबल हो पाएगा, ठीक है। चलिए आज के लिए दोस्तों इतना ही, नेक्स्ट क्लास में फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।